साम लेकूं अच्छा मुझे ये बताएं कि नवाज शरीफ साब आजकल बेमार है तो मिया साब ने ये डिमांड की है कि उन्हें इलाज के लिए बाहर भेजा चाहे तो क्या आप समझते हैं कि उनको भेजना चाहिए ये नहीं भेजना चाहिए अगर वो बेमार है तो वाकिए फिर उनको भेजना चाहिए ने क्यों भेजना चाहिए अभी तो वो अभी तो उनके केस चल रहा है यहाँ पाकिस्तान केस तो चल रहा है लेकिन बेमार बंदा हो जाता है अब भी हो सकती है और भी बेमारॉसकता भीमार बीमारे कुम्त करना चाहिए वीज़ाइं ने में पेज़ाओ मुझे यह बताएं कि अभी नमाज शिर्स फाफ का एलील शाउइ उनों ने सुप्रीम कोट में ये अपील दायर किये कि उनको इलाज के लिए लंदन जाने की जाए आप समझते हैं कि उनको इजादद देनी चाहिए नहीं देनी चाहिए उसकी वज़ा कि उसने गुरुईबा का बहुत खुँचूसा है उसने आम जैसे मज़़ूरों का बहुत ही खुँचूसा है ठीक है ना अभी थोड़े दिन और हैं अभी हमारे अहलाज ठीक हो जाएंगे किस तरह ठीक होंगे इन्शायला जैसे आगे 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 आएंगे माजी अलाए ठीक हो गे ते हमारे अलाद खुद खुद झी महीने में कुछ हुआ बेटर होजाए contexts अगर जो नी ह्कुम्ह दाती है तो ऐसे तो ने ठीक हो जाता आस्ता आस्ता भी ठीक होता है बई नौाज श्रीफ साब की सेथ के हवाले से कोई पेगाम देना चाहेंगे इन्सानियत के तोर पर नौाज श्रीफ को तो अल्ला ताला ही पाशिक सकता है हम लोग नहीं उसको माफ कर सकते क्योंकि उसने अहलात भी ऐसे का दिये पाकिस्तां के वो जो बनाएगी है ना पाकिस्तां में उस्पिटल उन में सुरुफ अंभी लोगों का इलाज होता तो इनका क्यों नहीं हो सकता है शरा पाकिस्तां का दिये पाकिस्तां का दो जाएगी है